Mandsaur Gandhi चौराहा से लॉन्ड्री एरिया तक संविदा स्वास्थ्य कर्मियों ने निकाली संविदा रूपी शव यात्रा, जताया विरोध, किया प्रदर्शन। Mandsaur में अपनी दो सूत्री मांगों को लेकर शहर के गांधी चौराहा पर हड़ताल पर बैठे संविदा स्वास्थ्य कर्मियों में अपनी हड़ताल के तेरहवें दिन गांधी चौराहा से लॉन्ड्री एरिया तक संविदा रूपी शव यात्रा निकाली और अपना विरोध जताया। सैकड़ों संविदा कर्मियों ने नियमित करने की मांग के नारे लगाते हुए शव यात्रा में निकलकर प्रदर्शन किया। गांधी चौराहा से शुरू हुआ प्रदर्शन लॉन्ड्री एरिया पहुँचा, जहाँ संविदा स्वास्थ्य कर्मियों ने संविदा रूपी शव यात्रा अर्थी का दाह संस्कार किया। संविदा स्वास्थ्य कर्मी संगठन के जिला अध्यक्ष डॉक्टर प्रतिज्ञा पाटीदार ने बताया कि हमने संविदा रूपी शव यात्रा निकालकर सरकार को यह संदेश दिया कि अब संविदा रूपी कलंक को समाप्त करें और संविदा स्वास्थ्य कर्मियों को नियमित कर इस कलंक का अंतिम संस्कार कर दें। संविदा स्वास्थ्य कर्मी संगठन के जिला अध्यक्ष डॉक्टर प्रतिज्ञा पाटीदार ने बताया कि नियमितीकरण की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे उनके दो साथियों की रतलाम और राजगढ़ में हृदय गति रुकने से मृत्यु हो गई। ऐसे में अब उनके बच्चों को न तो अनुकंपा नियुक्ति मिलेगी, न ही बीमा। उन्होंने बताया कि हमने हर परिस्थिति में सहयोग किया, लेकिन सरकार ने संविदा स्वास्थ्य कर्मियों को अनाथ की तरह छोड़ दिया। संविदा स्वास्थ्य कर्मी संगठन के जिला अध्यक्ष डॉक्टर प्रतिज्ञा पाटीदार ने बताया कि संविदा स्वास्थ्य कर्मी पिछले 15 दिसंबर से नियमितीकरण सहित दो सूत्री मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं, लेकिन अब तक सरकार ने संविदा स्वास्थ्य कर्मियों की कोई सुध नहीं ली। अपनी इस तरह की मांग को लेकर लंबे समय से आंदोलन कर रहे कर्मचारी इस बार आर पार की लड़ाई के मूड में हैं। बताया कि 12 से तेरह हजार में हमारे घर का गुजारा इस महँगाई के जमाने में नहीं हो पाता। पेट्रोल, डीजल एवं दाल एवं तेल के भाव लगातार आसमान छू रहे हैं। संविदा स्वास्थ्य कर्मी कुणाल वाघेला ने मीडिया से चर्चा करते हुए मंगलवार को बारह बजकर चौबीस मिनट पर बताया कि जब तक सरकार हमारी मांगे पूरी नहीं करेगी तब तक इसी तरह से धरना प्रदर्शन आंदोलन जारी रहेगा।
आज हम लोगों ने Mandsaur ज़िले में संविदा शोषित की अर्थी निकाली है और पूरा क्रियाकलाप करके उसका उसकी का दाह संस्कार भी किया है। हम हम संविदा स्वास्थ्य कर्मचारी की सिर्फ दो ही मांगे हैं, नियमित किया जाए और जो हमारे निष्कासित साथी हैं उनकी वापस से बहाली हो। आज हम लोग विगत 20 साल से एक ही मांग लेके बैठे हुए हैं। हमारी जो दो सूत्रीय मांगे हैं वो पूर्ण हो। अभी भोपाल में हमारे दो दिन पहले हमारे 12 साथियों को जेल में आतंकवादियों की तरह रस्सी से बांधकर गिरफ्तार किया गया। उनमें से एक जो साथी है उसको इतना गंभीर तरीके से मारा कि वह अभी पैरालिसिस की स्थिति में है। इन 12 दिनों में हमारे यहाँ पे दो साथी मर चुके हैं।
जिनका आज तक शासन प्रशासन ने कोई सूद नहीं लिया है। संविदा संविदा एक खुद ऐसी बेड़ी है जिसका कोई तोड़ नहीं है। नियमितीकरण हम लोगों का होना चाहिए। संविदा में ना इंश्योरेंस मिलता है और किसी भी चीज़ का लाभ नहीं मिलता। आज हमारे 40-45 साल के साथी हो गए, वो अभी तक 12-12, 13-13 हज़ार रुपए में काम कर रहे हैं। महंगाई बढ़ गई, पेट्रोल का भाव बढ़ गया, दालों का भाव बढ़ गया, लेकिन आज तक हमारे साथियों का कोई भी न्याय नहीं हुआ है। कोई शासन प्रशासन कोई सूद नहीं ले रहा और हमारी जो दो सूत्रीय मांगे हैं वो आज दिनांक तक रुकी हुई है। 2013 में भी हम आश्वासन पे उठे थे, 2018 में भी हम आश्वासन में उठे थे और आज भी हमें सिर्फ आश्वासन दे के कहा जा रहा है कि आप हड़ताल से उठ जाइए और आपकी मांगे पूर्ण होगी। लेकिन मैं शासन प्रशासन से ये कहना चाहती हूँ, हमारी जो दो सूत्रीय मांगे वो पूर्ण करें, लिखित में दें और हमारी ये हड़ताल हम ख़त्म कर देंगे। आज हम लोगों का तेरहवां दिन है।
आज हमने संविदा का शोषण की लिए जो एक शव यात्रा निकाली है और इससे हम सरकार को संदेश देना चाहते हैं कि इसी तरह संविदा नीति जो है वो पूरी ख़त्म कर दी जाए। ये संदेश है हमारा। और हमारी दो सूत्री मांगे सरकार को माननी पड़ेगी, जब तक वो मांग मांगे हमारी मानेंगे नहीं, हम नहीं उठने वाले।
आज क्या करा आप लोगों ने?
आज हमने शव यात्रा निकाली है संविदा की और सरकार से यही गुजारिश है कि ऐसी संविदा नीति को पूरी ख़त्म कर दिया जाए, जिस तरीके से आज हमने शव यात्रा निकाल के ख़त्म करी है इसको।
क्या अंतिम संस्कार भी किया है?
बिल्कुल इसका अंतिम संस्कार सब करा गया है।